ओ ਗੱਡੀ ਜਾਂਦੀ है छलांगा मारदी, ਗੱਡੀ ਜਾਂਦੀ है। स्वागत है दोस्तों आप सबका इस सेशन में। मैं CA rahul garg तहे दिल से हाथ जोड़कर आप सभी भक्तजनों का स्वागत यहां पर करता हूं। वीडियो के अंदर बेहद इंपॉर्टेंट बातचीत करने वाले हैं कॉस्ट अकाउंटिंग। जी हां, ऐसा सब्जेक्ट जो बच्चों को छक्के छुड़ा देता है, लेकिन कुछ साल पहले हमने इस सब्जेक्ट को पढ़ने का एक तरीका सिखाया और हमने कहा कि भाई सब्जेक्ट से डरने की आवश्यकता नहीं है। और इस सब्जेक्ट में एक और अच्छी चीज लेकर आज मैं आप सबके सामने आया हूं। जी हां, एग्जाम वाला डे, एग्जाम से पहला दिन, क्या करें क्या करें क्या करें, कौन सा क्वेश्चन करें, कितने क्वेश्चन करें, हर चैप्टर के मुश्किल सा लग रहा है। तो आपको अब इस चिंता से निजात पाने के लिए हमने एक काम कर दिया है। क्या काम कर दिया है, ये रहा आपके सामने। कॉस्ट सब्जेक्ट के लिए हमने बना दिए हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। वैसे मैं ये नहीं मानता कि किसी भी चीज में कोई इंपॉर्टेंट नाम की चीज होती है, खासकर ca वाले कोर्स में, लेकिन फिर भी क्योंकि हम सारे क्वेश्चन लास्ट डे पर नहीं कर सकते, there are certain must do question जिनको हमें करना बनता है, तो वो वाले क्वेश्चंस की बात कर रहे हैं। डिपेंड करता है कि क्या आपने क्लासेस हमसे ली हैं या नहीं ली हैं। अगर आपने हमसे क्लासेस ली हैं तो आप आते हैं लेफ्ट साइड वाली कैटेगरी में, और अगर आपने हमसे क्लासेस नहीं ली हैं तो आप आते हैं राइट साइड वाली कैटेगरी में। आपने हमसे क्लासेस हो ली, हो सकता है ली हो, या तो फास्ट ट्रैक वाली या रेगुलर वाली। अगर फास्ट ट्रैक वाले स्टूडेंट हैं, फर्दर ऑप्शन बनती है कि क्या आप आईपीसी के स्टूडेंट हैं या इंटर के स्टूडेंट हैं। ध्यान से देखिएगा, आईपीसी के स्टूडेंट है तो आप बच्चों के लिए हमने क्या किया कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की लिस्ट बना दी। आपकी किताब में जो क्वेश्चन है उसमें से कौन-कौन सा क्वेश्चन आपको करना है। सिमिलरली अगर आप इंटर फास्ट ट्रैक के स्टूडेंट है तो आपको अपनी किताब में से कौन-कौन से क्वेश्चन करने हैं। लेकिन ध्यान दें, हो सकता है आप ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने अपनी क्लास परचेज की हो अप टू 31 दिसंबर 2020, 31 दिसंबर 2020 तक अगर आपने क्लास परचेज की थी तो आपके लिए there is a separate list, वो Telegram पर मिलेगी आपको। और अगर आपने क्लासेस ली हैं ऑन और आफ्टर 1 जनवरी 21, क्योंकि हमने कॉस्ट अकाउंटिंग के बैच का नया रिकॉर्डिंग कर दिया था फास्ट ट्रैक का, जिसके तहत आपकी किताबें काफी चेंज कर दी गई थी, तो आप बच्चों के लिए डिफरेंट जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की लिस्ट रहेगी। और रेगुलर बैच में आईपीसी के रेगुलर नहीं देते हम, सिर्फ इंटर का ही देते हैं, तो इंटर वाले रेगुलर बैच के स्टूडेंट्स के लिए भी अलग से लिस्ट होगी। मतलब कुल मिलाकर मैंने चार तरह की लिस्ट बनाई है, आईपीसी वाले बच्चों की अलग, इंटर फास्ट ट्रैक जिन्होंने परचेज किया अप टू 31 दिसंबर 20 उनके लिए अलग, इंटर फास्ट ट्रैक जिन्होंने परचेज किया विद इफेक्ट फ्रॉम 1 जनवरी अलग, और रेगुलर वाले बच्चों के लिए अलग लिस्ट। ये सारी लिस्ट आपको Telegram चैनल पर मिलेगी। और अगर आप हमारे स्टूडेंट नहीं है तो भी आपको सैड होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आप सब बच्चों के लिए भी हमने हर चैप्टर से कुछ चुनिंदा प्रश्न उठाए हैं with question and solution. Solution मेरी हैंडराइटिंग में ही है, मतलब पूरी तरह से ऑथेंटिकेटेड सॉल्यूशन है। वो वाले क्वेश्चंस की लिस्ट नहीं है, प्रॉपर क्वेश्चन एंड आंसर है। हर चैप्टर की बुकलेट बना दी गई है, जैसे कॉस्ट चैप्टर है अलग बुकलेट है, 10 से 15 पेज की हो सकते हैं, कुछ केसेस में 20-25 पेज तक भी हो सकते हैं। जैसे कि मान लो ओवरहेड चैप्टर, उसका आंसर जो है वो बड़ा बनता है, प्राइमरी समरी बनानी है, सेकेंडरी समरी बनानी है, और भी उसके साथ कुछ एडिशनल पॉइंट्स हो सकते हैं जहां पर आपको कई बार ओवरहेड रेट निकालना पड़ता है या फिर कॉस्ट ऑफ द प्रोडक्ट निकालना पड़ता है। तो हर चैप्टर का अलग से एक ऐसे बुकलेट बना दिया गया है जो कि आप अगर रेफर करेंगे तो हो जाएगी बल्ले बल्ले, हो जाएगी बल्ले बल्ले। दोस्तों अच्छे से पढ़ते रहिएगा और ये सारी चीजें आप Telegram चैनल से ले सकते हैं। बाय।